आधुनिक भारतीय इतिहास के प्रमुख नेताओं पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सर फिरोजशाह मेहता जी के विषय में। सर फिरोजशाह मेहता ये उदारवादी विचारधारा के थे। मैंने बताया था जब हम लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विषय में पढ़ रहे थे, और जो कांग्रेस है वहां पर दो विचारधाराएं चल रही थी। एक को बोला गया उदारवादी विचारधारा, उदारवादी विचारधारा, ये शाही नहीं शाह होगा, firoz Shah मेहता। तो एक होता था उदारवादी विचारधारा जिसके मानने वाले, मतलब जो उदारवादी विचारधारा के नेता थे उनका तरीका संवैधानिक तरीका होता था। वो अपनी मांगों को मनवाने के लिए संवैधानिक तरीका को अपनाते थे। मतलब कि अगर मान लो ब्रिटिश सरकार से किसी प्रकार की कोई मांग मनवानी है तो उसके लिए उदारवादी नेता क्या करते थे, वो आवेदन पत्र लिखते थे, स्मरण पत्र लिखते थे, अनुनय विनय करते थे। ये जो है उदारवादी नेताओं का तरीका था और सर फिरोजशाह मेहता उदारवादी नेता थे। उदारवाद को ही नरम दल के नाम से भी जाना जाता था। और जो दूसरी विचारधारा थी उग्रवादी विचारधारा, या उसको हम लोग उग्र विचारधारा भी बोल सकते हैं, जिसमें बाल गंगाधर तिलक जी प्रमुख नेता थे। तो उग्र विचारधारा के जो नेता थे वो अपनी मांगों को मनवाने के लिए हर तरह के तरीके को अपनाने में विश्वास रखते थे। तो ये एक डिफरेंस है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो जो सर फिरोजशाह मेहता है उदारवादी नेता थे और बंबई प्रांत से ये आते थे, जहां से दादा भाई नौरोजी थे ना, वहीं से ये आते थे। इनके जन्म की अगर मैं बात करूं तो 1845 में इनका जन्म हुआ था। कब? 1845 में। पढ़ने लिखने में काफी तेज थे और शुरुआती शिक्षा इनकी वहीं होती है, कॉलेज वगैरह पढ़ते हैं, पूरा करते हैं। उसके बाद आगे वकालत करने के लिए, मतलब ये वकील बनना चाहते थे तो वकालत की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड चले जाते हैं। उस समय तक भारत में वकालत की पढ़ाई नहीं होती थी। महात्मा गांधी जी वो भी वकालत पढ़ने के लिए इंग्लैंड गए हुए थे, तो ये भी जो है वकालत पढ़ने के लिए इंग्लैंड चले जाते हैं। और इंग्लैंड में रहते हुए वहां पर ये पाश्चात्य विचारधारा, मतलब जो पाश्चात्य संस्कृति है वो नहीं, पाश्चात्य जो विद्वान थे उनके विचारधाराओं के संपर्क में आते हैं, काफी प्रभावित होते हैं, जिससे इनका जीवन ही बदल जाता है। वहां रह करके इन्होंने वकालत की पढ़ाई पूरी की और जब भारत वापस आए तो इनको न्यायाधीश का पद दिया गया, एक जज का पद दिया गया। लेकिन इन्होंने न्यायाधीश के पद को लेने से मना कर दिया, क्योंकि इन्होंने बोला कि भाई मुझको अंग्रेजों की सेवा नहीं करनी है, मुझको समाज सेवा करनी है, अपने देश की सेवा करनी है। इसी कारण से इन्होंने जो है सरकारी पद को धारण करने से मना कर दिया। जिस समय ये इंग्लैंड में थे ना, देखिएगा 1845 में इनका जन्म हुआ, तो लगभग लगभग 1865 के आसपास उस समय ये इंग्लैंड में थे, वकालत कर रहे थे। और उसी समय इंग्लैंड में दादा भाई नौरोजी वो भी वहां पर रह रहे थे, काफी पहले से वो रह रहे थे। और मैंने बताया था कि दादा भाई नौरोजी उन्होंने इंग्लैंड में वहाँ की वहाँ जो लंदन है वहाँ पर लंदन इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। इसके अलावा sorry London Indian Society, London Indian Society, उसके बाद एक दूसरी संस्था उन्होंने स्थापित की थी इन ईस्ट इंडिया सोसाइटी। तो दो संगठन जो कि दादा भाई नौरोजी द्वारा शुरू किया गया था, लंदन इंडियन सोसाइटी और ईस्ट इंडिया सोसाइटी। तो ये जो फिरोज शाह मेहता है ये जो है दादा भाई जी के संपर्क में आते हैं और उनके द्वारा बनाए गए संगठनों में सम्मिलित हो जाते हैं सर फिरोज शाह मेहता जब ये इंग्लैंड में थे। और जब वापस ये भारत आते हैं ना, तो जो ईस्ट इंडिया सोसाइटी दादा भाई नौरोजी ने जिसको लंदन में शुरू किया था, उसकी एक शाखा बंबई में भी स्थापित की गई थी। तो ये बंबई आकर के फिरोज शाह मेहता जो हैं बंबई में ईस्ट इंडिया सोसाइटी के बंबई वाले शाखा के सदस्य बन जाते हैं। उसके बाद फिर ये यहाँ पर काम करना शुरू कर देते हैं। और इसी बीच इल्बर्ट बिल, लॉर्ड रिपन के समय में इल्बर्ट बिल आता है, जिसके तहत क्या था कि जो भारतीय न्यायाधीश हैं वो भी अंग्रेज न्यायाधीशों के समान सभी का न्याय कर सकते हैं। नहीं तो पहले क्या होता था कि जो भारतीय न्यायाधीश थे ना, उनको केवल और केवल भारतीयों के मामलों की सुनवाई का अधिकार था, बाकी जो यूरोपीय भारत में रहते थे उनके मामलों की सुनवाई भारतीय न्यायाधीश नहीं कर सकते थे, वो केवल अंग्रेज ही कर सकते थे। तो इस तरह से कुछ था। तो उस समय के वायसराय लॉर्ड रिपन ने क्या किया, उन्होंने एक कानून बनाया जिसको इल्बर्ट बिल के नाम से जाना जाता है, और उसके तहत ये किया गया कि जो भारतीय न्यायाधीश हैं वो भारत में रह रहे सभी नागरिकों, अर्थात वो भारतीय हो या अंग्रेज हो या यूरोपीय हो या अमेरिकन हो, किसी का भी न्याय कर सकता है, किसी के भी मामलों की सुनवाई कर सकता है। तो इस चीज का अंग्रेजों ने काफी विरोध किया था। तो इस समय जो सर फिरोज शाह मेहता थे वो भारतीयों के साथ होते हैं, इस कानून का वो समर्थन करते हैं, इल्बर्ट बिल। इसके बाद देखिएगा अठारह सौ सॉरी इसके बाद ये जो है ना फिरोज शाह मेहता बंबई नगर निगम, वहां के ये सदस्य भी रहते हैं और अध्यक्ष भी रहते हैं। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि भारत में जो स्थानीय स्वशासन है, चाहे वो ग्रामीण स्तर का या नगरीय स्तर का, उसकी शुरुआत किसने की थी। तो फिरोज शाह मेहता बंबई नगर निगम के, जिसको आज के समय में बीएमसी बोला जाता है ना, तो उसके ये सदस्य थे और अध्यक्ष भी थे। जिस समय ये अध्यक्ष थे तो उस समय इन्होंने बंबई नगर निगम क्षेत्र में शिक्षा, चिकित्सा, जल आपूर्ति, इन सब चीजों पर काफी काम किया था इन्होंने। उसके बाद देखिएगा इन्होंने ना 1885 में बदरुद्दीन तैयब जी उनके साथ मिल करके एक संगठन बनाया था, बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। ध्यान रखेंगे, बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, ये आपसे पूछा जा सकता है, ये एक नया चीज है। देखिएगा, इससे पहले मैं जो चीज बताया ना, जो दादा भाई नौरोजी ने जो दो संगठन बनाए थे, लंदन इंडियन सोसाइटी और ईस्ट इंडिया सोसाइटी, तो वो दो चीजें मैं बता चुका हूं, तो उसको भी आप लोगों को याद रखना है कि दादा भाई नौरोजी ने उसको लंदन में स्थापित किया था। बाकी बदरुद्दीन तैयब जी और सर फिरोज शाह मेहता, इन दोनों ने कौन से संगठन की स्थापना की, तो बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। ये आपसे पूछा जा सकता है, इस वैसे तो सभी कुछ पूछा जा सकता है, लेकिन जो चीज लिखने लायक है मैं उसको लिख दे रहा हूं। तो बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बदरुद्दीन तैयब जी के साथ इसको स्थापित किया गया था, बदरुद्दीन तैयब जी, ध्यान रखना। इसके बाद देखिएगा, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई ना 1885 में, तो उस समय सर फिरोज शाह मेहता, उस समय के जितने बड़े बड़े नेता थे, दादा भाई नौरोजी हो गए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो गए, ए ओ ह्यूम हो गए, तो उन सब के साथ थे। मतलब कि बंबई आ, आ, क्या कहते हैं, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय में इनका भी अच्छा खासा योगदान था सर फिरोज शाह मेहता को। उसके बाद देखिएगा आगे चल करके ये ना जो बंबई विधान परिषद था, जो बंबई प्रांत का जो विधान परिषद था, उसके सदस्य मनोनीत हुए। शुरुआत में मनोनीत होते थे, बाद में नियुक्त होने का अधिकार भारतीयों को मिला। सन 1861 में जो केंद्रीय विधान परिषद है और प्रांतीय विधान परिषद है, उसमें अतिरिक्त सदस्यों की मनोनीत या फिर नियुक्त करने का अधिकार भारत के वायसराय और प्रांतों के गवर्नरों को दिया गया था। उसके बाद 1892 में फिर इन विधान परिषदों के कुछ सदस्यों को निर्वाचित करने का अधिकार दिया गया था। ये सारा कुछ हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं। तो जो सर फिरोज शाह मेहता थे वो बंबई विधान परिषद, बंबई के जो गवर्नर थे उनका जो विधान परिषद था उसके सदस्य चुने जाते हैं ये। तो ध्यान रखना, ये चीज आपसे पूछा जा सकता है। दादा भाई नौरोजी वहां पर कभी भी विधान परिषद के सदस्य नहीं थे, बाकी ये जो है बंबई विधान परिषद के सदस्य थे। इसके बाद देखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर मैं बात करूं तो अठारह सौ नब्बे 1890 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन होता है कलकत्ता में, और इन्होंने इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। कौन से नंबर का अधिवेशन था? तो भैया छठवें नंबर का अधिवेशन था, छठवां अधिवेशन। इसके बाद जब आ, सूरत अधिवेशन होता है सन 1907 में और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन होता है, तो उस समय उदारवादी नेताओं में, प्रमुख नेताओं में सर फिरोज शाह मेहता भी थे। तो उसमें क्या हुआ था, सूरत अधिवेशन में जो तिलक जी थे और उनके जो सहयोगी थे उनको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से बाहर कर दिया जाता है और जो कांग्रेस है वो उदारवादियों का ही होकर के रह जाता है। तो ये भी एक प्रमुख उदारवादी नेता थे। देखिएगा जितने भी उदारवादी नेता थे ना वो सब ब्रिटिश शासन को भारत में समर्थन करते थे। तो फिरोज शाह मेहता का भी बिल्कुल यही मानना था कि भारत में ब्रिटिश सत्ता जब तक बनी रहेगी तब तक हम लोग जो है अच्छे से डेवलप कर सकते हैं, उन्नति कर सकते हैं, और हमको ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ के नहीं फेंकना है। ब्रिटिश सत्ता के संरक्षण में हमको अपने संवैधानिक अधिकारों की मांग करनी चाहिए, वो भी संवैधानिक तरीके से। तो ये जो है सर फिरोज शाह मेहता और तमाम उदारवादी नेताओं का आ, मानना था, तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिएगा सन 1913 में इन्होंने ना बॉम्बे क्रॉनिकल की शुरुआत की, बॉम्बे क्रॉनिकल। तो ये पूछा जा सकता है 1913 बॉम्बे क्रॉनिकल, तो ये आप ध्यान में रखेंगे, बॉम्बे क्रॉनिकल की शुरुआत की। इसके बाद 1915 में लंदन में इनकी मृत्यु हो गई। कब? 1915 में। तो 1913 में बॉम्बे क्रॉनिकल और 1915 में इनकी मृत्यु हो जाती है। सर फिरोज शाह मेहता को अंग्रेजों द्वारा सर की उपाधि दी गई थी। ये जो सर है ना, इनको उपाधि दी गई थी, सर फिरोज शाह मेहता। तो ये था सर फिरोज शाह मेहता के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। मुझे पूरी आशा है कि आप लोगों को आज का ये टॉपिक अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग इसी तरह से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन या फिर और किसी भी दूसरे नेता या फिर किसी मतलब कि भारतीय इतिहास से संबंधित किसी भी व्यक्ति के विषय में अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ताकि मैं आप लोगों को उससे अवगत करा सकूं। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।